नमस्ते, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। यहाँ हमारी कोशिश रहती है कि numerology की जानकारी आप तक बिल्कुल सिंपल और इफेक्टिव तरीके से आपके सामने लेके आएँ, ताकि आप खुद सुनकर समझकर इस मैजिकल साइंस को अपनी ज़िंदगी में अपना सकें। तो आज भाग्यांक सीरीज़ को आगे ले जाते हुए हम बात करने वाले हैं bhagyank 3 की, यानी वो लोग जिनके डेट ऑफ बर्थ का टोटल आता है 3 नंबर पे। कैसे कैलकुलेट करना है? D D M M Y Y Y Y, यानी एग्जाम्पल के तौर पे एक डेट ऑफ बर्थ को देखते हैं, ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल 1999। तो two plus five plus four plus one plus nine plus nine plus nine, सभी अंकों को जोड़ा और इन सब अंक को जोड़ के सिंप्लीफाई करेंगे तो सिंगल डिजिट में लेके आएंगे तो आएगा नंबर 3, तो यानी bhagyank 3। ऐसे ही आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को जोड़ के देखिए, अगर bhagyank 3 है तो ये video आपके लिए है। बात करने वाले हम कि bhagyank 3 के जो लोग हैं उनका लाइफ पाथ कैसे होता है। आखिरकार भाग्यांक वो नंबर है जो आपकी सोल ने आपके लिए चुना है, यानी लाइफ का ब्लूप्रिंट आपको दिया गया है। अब इसके अकॉर्डिंग अगर आप अपने एक्शंस प्लान करते हैं तो डेफिनेटली सफलता के रास्ते पर आप चलते हैं और अपने लक फैक्टर को खुद इन्हेंस कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं भाग्यांक के बारे में और bhagyank 3 के बारे में कि कैसी होती है bhagyank 3 की लाइफ और क्या होती हैं गोल्डन रेमेडीज़ जिन्हें अगर आप ज़िंदगी में अपना लें तो आप पीछे मुड़ के कभी नहीं देखेंगे। सबसे पहले 3 नंबर जो है वो जुपिटर से गवर्न रहता है। जुपिटर यानी बृहस्पति, गुरु भी कहा जाता है। तो bhagyank 3 के जो लोग हैं उनकी पर्सनैलिटी भी is like a head master. एक बार जो बात बोल दी वो बोल दी, दोबारा अपनी बात को रिपीट करना होगा तो गुस्सा आ जाएगा। ये चाहते हैं कि सब इनकी बात माने, सब इनकी बात सुने, और जब ऐसा नहीं होता है तो ये जल्दी परेशान हो जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं, क्योंकि हैं हेड मास्टर टाइप पर्सनालिटी। स्कूल में देखिए जब प्रिंसिपल कोई बात बोलती है तो she expects और ही एक्सपेक्ट्स कि उनकी बात मानी जाए। तो इस तरीके से bhagyank 3 का थोड़ा सा जो एटीट्यूड होता है वो एक हेड मास्टर टाइप का होता है। इसके बाद जुपिटर को जब हम देखते हैं तो it's a very big planet, one of the biggest planets in the solar system. तो वैसे ही इनकी महत्वाकांक्षाएं, आकांक्षाएं, अपेक्षाएं, थिंकिंग, इमेजिनेशन बहुत बड़ी होती है। तो ये सोचते बहुत हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं। क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि देखिए इनका जो माइंड है वो कॉन्स्टेंटली ओवरड्राइव में है, एक्सेसिव नॉलेज। bhagyank 3 मतलब जुपिटर गुरु की सारी नॉलेज आपके अंदर आ गई। तो if you know more, if you try to process more, तो होता क्या है कि आप प्रेजेंट से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये बैठे रहते हैं, कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, इनके दिमाग में कोई ना कोई प्लानिंग चलती रहती है, लेकिन जब एग्जीक्यूशन का समय आता है तो थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें क्या ना करें। ऐसे ही जब बोलने का समय आता है तो ये अपने आप को ठीक से एक्सप्रेस नहीं कर पाते, क्योंकि ये उसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि दिमाग में कुछ और चल रहा है, मन कुछ और कह रहा है और ज़बान से जो निकल रहा है कुछ और निकल रहा है। तो इसलिए देखा जाता है कि bhagyank 3 के जो लोग हैं उनके रिश्तों में अक्सर ये प्रॉब्लम आती है कि वो कम्युनिकेट अपने इमोशंस ठीक से नहीं कर पाते हैं और उस वजह से छोटी सी बात बड़ी लड़-, लड़ाई में भी तब्दील हो सकती है।
लेकिन बिकॉज दे आर नॉलेजेबल तो ये दूसरों से हट के सोचते हैं, अलग सोचते हैं, थोड़ा इंट्यूटिव होते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स होती है इनके पास। तो अगर ये नॉलेज सेक्टर में ही काम करें, टीचिंग का काम करें, एजुकेशन सेक्टर में काम करें, किसी को सलाह देने का काम करें, तो ये बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। इसी के साथ साथ जहाँ पे सेल्स एंड मार्केटिंग का काम है वो भी इन्हें बहुत सूट करता है। क्यों सूट करता है? बिकॉज जब हम जुपिटर को देखते हैं तो it has got a bright shiny appearance. तो ऐसे ही bhagyank 3 के जो लोग हैं, they are the eye candy. जहाँ जाते हैं लोग इनको पसंद करते हैं, लोग इनको फॉलो करते हैं। आप इस बात से ज़रूर रिलेट करेंगे, रेजोनेट करेंगे कि जब जब हम तैयार होते हैं तब तब लोग हमें ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट्स देते हैं, हमारे पीछे लोग ज़्यादा पड़ जाते हैं टू क्लिक फ़ोटोग्राफ्स, या कहीं भी हम जाते हैं तो हमें अटेंशन ज़रूर मिलती है। तो अट्रैक्टिव होते हैं, नॉलेजेबल होते हैं, थोड़ा सा अपनी कम्युनिकेशन पे काम करने की ज़रूरत है और अगर ये करते हैं तो डेफिनेटली सफलता ज़रूर मिलती है। अब देखिए गुरु है तो गुरु जो है वो सबसे बड़ा प्लैनेट माना जाता है सोलर सिस्टम का, जैसे मैं अभी आपको बता रहा था। तो इसी वजह से इनके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत बड़ी आती हैं, छोटी उम्र में ज़्यादा जिम्मेदारी आ सकती है इनके ऊपर, और ये हमेशा ये सोचते रहते हैं कि कैसे मैं अपनी जिम्मेदारी को पूरा करूंगा या पूरा करूंगी, और इस वजह से ये एंग्जाइटी में भी आ सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम इन्हें रहती है। देखिए जिम्मेदारी को अगर आप पूरा करना चाहते हैं तो सिर्फ 3 कीवर्ड्स हैं जिस पे आप फोकस करें, ज़िंदगी में आप अपनी जिम्मेदारी पूरी कर पाएंगे और आपको डिवाइन सपोर्ट भी मिलेगा। गुरु जो है वो आप पे सीधा दृष्टि बना के रखता है तो आपको कभी भी हारने नहीं देगा। क्या करना है आपको, गोल्डन टिप्स आपके लिए। ट्रस्ट, पहली बात तो ये है कि आप किसी पे भी आसानी से ट्रस्ट नहीं कर पाते हैं, तो कोशिश कीजिए कि आप लोगों को ट्रस्ट कर पाएँ और खुद भी अगर कोई वादा किया है तो उसे पूरा करने की कोशिश करें, क्योंकि जुपिटर गुरु की जो ज़बान है वो उसका ट्रस्ट ही है। हेड मास्टर के पास जब पेरेंट्स जाते हैं वो यही उम्मीद से जाते हैं कि हेड मास्टर ने बोल दिया तो अब ये काम होगा। तो वैसे जब आप किसी को अपनी ज़बान दे देते हैं तो कोशिश करें कि उससे पीछे मुड़ के ना हटें। दूसरी चीज़ है ट्रेन। आपको रेगुलरली अपने आप को ट्रेन करना है, अब वो चाहे फिजिकली हो, चाहे इमोशनली हो, चाहे मेंटली हो। अब फिजिकली तो भाग दौड़ कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, जिम जा सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। ज़रूरत है आपको इमोशनली ट्रेन करने की अपने आप को। जैसे मैंने आपको बताया कि bhagyank 3 के जो रिश्ते हैं थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं, क्योंकि अपने मन की बात नहीं बता पाते हैं या सोचते कुछ हैं बोलते कुछ हैं। तो इसमें आपको ट्रेन करना चाहिए हाउ टू कम्युनिकेट बेटर, अपने इमोशंस को कैसे फ्रेम कर सके, सेंटेंस फ्रेमिंग की आपको कोशिश करनी चाहिए, प्रैक्टिस करनी चाहिए, और कोशिश हो तो लिख के भी अपने इमोशंस को आप एक्सप्रेस करने की कोशिश करें, उससे भी आपको बहुत मदद मिलेगी।
Mentally try to solve puzzles, कोई ऐसी मेंटल स्टिमुलेशन की एक्सरसाइज करें जहाँ पे दिमाग को आप अपने शार्प कर सकें, you can put to use, चाहे वो सुडोकू की एक्सरसाइज है, चेस खेलना है, या कोई मेंटल मैथ्स का कोई गेम है, वैदिक मैथ्स प्रोग्राम है, जहाँ पे भी आपको माइंड को स्टिमुलेट करना है, ये चीज़ें आपको ज़रूर करनी चाहिए। और bhagyank 3 जो है, अक्सर उनका देखा जाता है कि बचपन में थोड़ी लर्निंग स्लो होती है या स्पीच स्लो होती है, तो अगर इसको पॉइंट को अगर आप ध्यान में रखें तो डेफिनेटली लाइफ में आपको ग्रोथ मिल सकती है। इसके बाद हम बात करते हैं कि गुरु जो है वो अपनी पेस पे चलना पसंद करता है, अपने हिसाब से टाइम को कंट्रोल करना चाहता है। तो bhagyank 3 के भी जो लोग हैं वो कहते हैं कि जी हम सब काम करेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो पूरी करेंगे, लेकिन अपने हिसाब से करेंगे, अपने समय पे करेंगे। और इसी वजह से थोड़े से कंप्लेसेंट हो जाते हैं, इनका सारा काम इकट्ठा होता जाता है और लास्ट मोमेंट पे फिर इन्हें भागदौड़ होती है और फिर एंग्जाइटी होती है। तो bhagyank 3 की लाइफ की लर्निंग क्या है? How to avoid anxious moments in life. पहले बोलने में एंग्जाइटी नहीं होनी चाहिए, बोलना आना चाहिए। दूसरा, जब जिम्मेदारी मिली है तो उस काम को तभी करें, उससे आपकी एंग्जाइटी कम होगी। और लास्ट मोमेंट का इंतज़ार ना करें जीवन में। अक्सर bhagyank 3 के जीवन में जो परेशानी आएगी, प्रॉब्लम आएगी, इट विल बिकॉज कि आपने अपने लिए खुद एंग्जाइटी क्रिएट करी, आपने खुद अपने लिए डिले क्रिएट किया या अपनी बात को ठीक से बता नहीं पाए। खाना पीना, सोना, लाइफ को एंजॉय करना, ट्रैवल, bhagyank 3 गुरु है तो definitely one of the biggest planets, तो वो तो पसंद होता ही है। लेकिन एट द सेम टाइम आपको कोशिश करनी चाहिए कि जब जब आप घूमने जाएं या कहीं खाना खाने जाएं तो कोशिश करें थोड़ा सा अपना पेट का ख्याल करने की, नहीं तो आपको acidity, gas, constipation, gut issues जैसी प्रॉब्लम रह सकती है। bhagyank 3 के लोग हैं, हेल्थ मोर और लेस ठीक रहती है, लेकिन hormonal issues, gut issues and anxiety issues, mental disorders, ये ज़्यादा प्रोन होते हैं आप, तो इनके ऊपर खासकर आपको ध्यान देना चाहिए। अब बात करते हैं गोल्डन रेमेडीज़ bhagyank 3 के लोगों के लिए कौन सी है। देखिए, सबसे पहले गुरु बृहस्पति लाइक्स क्लीनलीनेस, तो सबसे पहले तो अपने शरीर को क्लीन करने की कोशिश करें। नहाए रोज़ और नहाते समय अगर सी सॉल्ट का या एलम फिटकरी का इस्तेमाल करें तो इससे आपका ऑरा भी क्लीन होता है and definitely when your aura is clean you are able to attract good positive energies from Jupiter. दूसरी बात का ध्यान करें कि एक नॉलेज जर्नल बनाएं, एक किताब बनाएं, एक डायरी बनाएं, उसमें रोज़ आपके लिए एक आप लिखिए कि क्या मैंने आज नया सीखा, नॉलेज जर्नल। अगर ये बना लिया तो मान के चलिए ये आपके लिए गोल्डन रेमेडी है, रादर मैं कहूँगा आपके लिए डायमंड रेमेडी है। आपको ज़िंदगी में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आपकी इसी से सॉल्व होनी शुरू हो जाएंगी, क्योंकि आपको पता चल जाएगा कि मेरे साथ जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है और मुझे क्या करना चाहिए। इसको मैं कहता हूँ डिवाइन इंटरवेंशन।
तो जो ऊपर वाला है वो आपसे बात नहीं कर सकता है, लेकिन वो आपसे बात करता है किताबों के ज़रिए और आपसे बात करता है वो ज्ञान के ज़रिए। तो जब आप किताबें पढ़ेंगे और उस किताबों से ज्ञान जो लिया है आपने उसको लिखना शुरू करेंगे तो जीवन में ऐसा परिवर्तन होगा जहाँ पे जुपिटर एक्टिव हो जाएंगे and then it will give you name fame. Jupiter है तो आपको ज़िंदगी में कभी पैसे की कमी नहीं होगी, कहीं ना कहीं से गिफ्ट्स आ जाएंगे, जब ज़रूरत होगी तो पैसा मिल जाएगा। और आपकी लाइफ में भी आप पैसे को ज़्यादा अहमियत नहीं देंगे, आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा मान सम्मान, नेम एंड फेम। पैसा तो आप कमा ही लेंगे, आपको पता है आ ही जाएगा। चलिए गोल्डन रेमेडी के आगे बात करते हुए अगली जो गोल्डन रेमेडी आपके लिए वो है कि आपकी जो रूम है या ऑफिस है, जो घर है, उसका साउथ डायरेक्शन बिल्कुल साफ होना चाहिए, वेल लिट होना चाहिए। और वहाँ पे अगर कुछ गोल्डन एक्सेंट्स आप लगा दें, गोल्डन फ्रेम लगा दें, गोल्डन वॉलपेपर लगा दें, तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपको वहाँ से भी बहुत एनर्जी मिलेगी and the golden colour in the south will also bring good luck, prosperity for you. Number 3 जो है लोशु ग्रिड में यूजुअली वुड एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है, लकड़ी एलिमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और अगर आपका bhagyank 3 है तो लकड़ी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कोशिश करें कि लकड़ी का कभी तिरस्कार ना करें, कभी खुद से कोई पेड़ ना कटवाएं। अगर पेड़ कटवाना बहुत ज़रूरी है तो कोशिश करें उसकी जगह 3 और नए पेड़ आप लगवा दीजिए। अपने बैग में या पर्स में चंदन की लकड़ी का अगर आप छोटा सा टुकड़ा कैरी करते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत लकी है। लास्ट, सिट्रीन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Citrine, C I T R I N E, citrine crystal है। जब आपको लगे कि लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है लाइफ में, मैं कुछ नया करना चाहता हूँ या नया करना चाहती हूँ, नहीं हो रहा है, तो सिट्रीन का इस्तेमाल करें। ब्रेसलेट आप पहन सकते हैं, पानी से धो के थोड़ी देर धूप में रखें, उसको पहनें। लेकिन पहनना तभी है व्हेन यू आर स्टक, जब आपको लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, जब आप चेंज करना चाहते हैं, नई जॉब के लिए देख रहे हैं, नए बिजनेस के लिए देख रहे हैं, लेकिन चीज़ें नहीं हो रही हैं, तो then you have to wear it. हमेशा कॉन्स्टेंटली पहन के ना रखें, बिकॉज जो सिट्रीन है it is very high intensity. <clears throat> जब तक ज़रूरत ना हो तब तक रेमेडीज़ का और जेमस्टोन्स का इस्तेमाल अवॉइड करना चाहिए। तो ज़रूरत पड़ने पर लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं तो सिट्रीन यूज़ कीजिए, इमीडिएटली आपको अपॉर्चुनिटीज़ आनी शुरुआत हो जाएगी आपकी। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया कि bhagyank 3 की लाइफ कैसे होती है, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, क्या इन्हें करना चाहिए, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं अगर जिन्हें लाइफ में अपना लें तो डेफिनेटली आपको सक्सेस मिल सकती है। ऐसी और भी भाग्यांक की वीडियोस इस चैनल पर अवेलेबल हैं, तो आप उन्हें जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर बहुत, अ, ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है उनका भाग्यांक आपसे अलग हो। जैसे आपको हेल्प मिली है इस video में, उन्हें भी हेल्प मिल सकती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है, वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो शेयर करना मत भूलिएगा एंड फॉलो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसी बहुत सारी जानकारी जो आपके लिए अच्छी है इस चैनल पर हम लेके आते हैं आपके लिए, ताकि आप खुद सुनकर समझकर सही फैसला जीवन में ले सकें और आगे बढ़ सकें। इसी के साथ विदा लेते हैं, अगली video में जल्दी मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, गॉड ब्लेस, थैंक यू।